Hello everyone, welcome to Bandana academy. तो आज हम चर्चा करेंगे कि आपकी जो सीटेट में भाषा होती है तो उस भाषा में आप एक अच्छा स्कोर कैसे करें। आपकी दो भाषाएँ होती हैं, ठीक है, भाषा फर्स्ट और भाषा सेकंड, और दोनों ही भाषाओं से आपके साठ नंबर बनते हैं और ये साठ नंबर आपके सीटेट पास करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अगर आपकी भाषा पर पकड़ है, आप भाषा की ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करते हो और आप गद्यांश पद्यांश में से प्रश्नों को छांटना जानते हो, पेडागोजी पर आपकी पकड़ है, और तो इसमें आप एक अच्छा स्कोर कर सकते हो। भाषा में आप साठ में से पचपन नंबर आसानी से ला सकते हो और अगर आपके पचास से पचपन नंबर भाषा में ही आते हैं दोनों भाषाओं के मिला करके, तो फिर सीटेट पास करने में आपको कोई भी कठिनाई नहीं होती है, आप एक अच्छा स्कोर अवश्य ही कर पाते हैं। तो इस पर मैंने कुछ पॉइंट बनाए हैं आपके लिए कुछ आ, कि आप एक मतलब अपनी भाषा में एक अच्छा स्कोर कैसे करें। तो चलो आज इस पर हम चर्चा करते हैं, वीडियो के लास्ट तक आप अवश्य बने रहें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपकी यानी दो भाषाएं होती हैं, भाषा फर्स्ट और भाषा सेकंड। तो जैसे आपकी भाषा फर्स्ट हिंदी है और दूसरी आपकी, आपने चाहे संस्कृत ली है चाहे अंग्रेजी ली है, दोनों ही भाषा के सेक्शन में आपकी पंद्रह पंद्रह नंबर की पेडागोजी पूछी जाती है, यानी पंद्रह नंबर आपके पेडागोजी के बनते हैं। तो जैसा कि आपकी दोनों भाषाओं के मिलाकर के पेडागोजी के आपके तीस नंबर बनते हैं। तो पेडागोजी आपकी सेम ही होती है, ऐसा नहीं है कि पेडागोजी आपकी अलग अलग होती है। इंग्लिश भाषा के लिए आपकी कुछ है, संस्कृत के लिए कुछ है, हिंदी के लिए कुछ है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो जो भी भाषा आपकी अच्छी है, ठीक है, जिस भाषा में आप अच्छा कर पाते हो, जो भी आपकी मातृभाषा है, तो मैं ये सलाह दूंगी कि आप अपनी मातृभाषा में पेडागोजी को पढ़ें, पेडागोजी पर अपनी समझ बनाएं और पेडागोजी में एक अच्छा स्कोर करें, फिर दूसरी भाषा में आप उसका प्रयोग करें, ठीक है। जैसे कि आपने अगर हिंदी में पेडागोजी पर अपनी पकड़ बना ली है, हिंदी में पेडागोजी को अच्छे से पढ़ लिया है, तो यकीन मानिए कि वही आपकी अंग्रेजी में और संस्कृत दोनों में आ, काम देगी। सिर्फ आपको थोड़ा सा उसमें ये देखना है आपकी, क्योंकि पेडागोजी नहीं बदलती है, सिर्फ आपकी भाषा बदलती है, तो पेडागोजी तो आपको पढ़नी ही पढ़नी है, ठीक है। और चैनल पर भी आपको हिंदी पेडागोजी की क्लासें भी दी जा रही हैं, चाहे तो आप वहाँ से देखिएगा। कहीं से भी आपके पास बुक है, आपने कोचिंग ली है, यूट्यूब का इस्तेमाल करिए, गूगल का करिए, लेकिन पेडागोजी पर अपनी पकड़ अच्छी से अच्छी बनाइए। दूसरा पॉइंट है आपका गद्यांश और काव्यांश का। तो इससे भी आपके पंद्रह पंद्रह नंबर बनते हैं, पंद्रह पंद्रह नंबर आपके पेडागोजी से और पंद्रह नंबर आपके काव्यांश और गद्यांश से। तो जैसा कि आपकी भाषा फर्स्ट होती है, तो भाषा फर्स्ट में आपके गद्यांश और काव्यांश दोनों से ही प्रश्न पूछे जाते हैं और भाषा सेकंड में आपके सिर्फ गद्यांश होते हैं।
तो इसमें आपको सबसे दिक्कत अब यही आती है कि आपका ये जो गद्यांश होता है, काव्यांश होता है, तो एक तो इसमें सबसे पहले कि आपका टाइम ज़्यादा लगता है इसको पढ़ने में, प्रश्नों को छांटने में, और फिर आप यहाँ से प्रश्नों को छांटे कैसे। तो गद्यांश और काव्यांश से अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस लगाते हो, ज़्यादा से ज़्यादा Pyq लगाते हो, तो यहाँ से आपको पूरे पंद्रह के पंद्रह नंबर अवश्य मिलते हैं। पेडागोजी में हो सकता है आपके एक दो नंबर कम हो जाएं, लेकिन आप अगर पेडागोजी की भी प्रैक्टिस करोगे तो वहाँ भी आपको पूरा का पूरा स्कोर कर पाओगे। लेकिन आपका काव्यांश और गद्यांश इनमें आपको पूरे के पूरे नंबर अवश्य मिलते हैं। तो मान के चलिए दो भाषाओं में आपके पंद्रह पंद्रह नंबर से तीस नंबर आपको यहाँ से मिलते हैं। और सीटेट पास करने के लिए आपको प्रत्येक एक एक नंबर की वैल्यू आपके लिए बहुत ज़्यादा है, क्योंकि कभी-कभी बच्चों का एक या दो नंबर से ही रह जाता है। अब बात करते हैं कि यहाँ से प्रश्नों को कैसे छांटें। तो गद्यांश से प्रश्नों को छांटने के बहुत सारे तरीके हैं। तो जैसा कि सबसे ज़्यादा प्रचलित तरीका है कि आप प्रश्नों को पढ़िएगा और गद्यांश से फिर प्रश्नों को छांटिएगा। लेकिन इसमें क्या होता है, मैं इसकी सलाह आपको नहीं दूंगी, क्योंकि इसमें क्या होता है कि आपने प्रश्नों को पढ़ा और प्रश्नों को पढ़ने के बाद फिर आप गद्यांश में से प्रश्नों को मतलब छांटते हैं, पढ़ते हैं, ढूंढते हैं। तो आप एक साथ प्रश्नों को जब पढ़ते हो तो वहाँ प्रश्नों को भी आप भूल जाते हो, ठीक है। या फिर आपने एक प्रश्न पढ़ा, फिर उसमें से आप जा कर के और प्रश्नों को छांटोगे, और कभी-कभी आपका जो प्रश्न होता है उसका उत्तर आपसे भावात्मक पूछ लिया जाता है, यानी पैराग्राफ में आपको वो कहीं मिलता ही नहीं है। और अगर आपने पैराग्राफ नहीं पढ़ा है तो फिर वहाँ आप पैराग्राफ को ढूंढने में भी आपका समय भी बर्बाद होता है और उसका उत्तर भी आपको नहीं मिलता। तो इसके लिए बेस्ट ट्रिक यही है कि आपका जो पैराग्राफ है, ठीक है, आप उसको पढ़िएगा एक बार, और पढ़ने में जो भी आपको महत्वपूर्ण लाइन लगती है और जो भी मतलब आपको ये लगता है कि यहाँ से हमारा प्रश्न पूछा जा सकता है, ये हमारा प्रश्न बन सकता है, आप परिपक्व हो, इतनी क्षमता है आप में प्रश्नों को बनाने की, उत्तरों को छांटने की, तो उस पर आप अंडरलाइन करते जाइएगा और अंडरलाइन करके आप पैराग्राफ को पढ़िएगा और फिर अपने प्रश्नों को देखिएगा। तो इस तरीके से आपके प्रश्नों के उत्तर आपको बहुत ही जल्दी मिल जाएंगे। और एक बार आपने पैराग्राफ पढ़ भी लिया है तो अगर आपसे भावात्मक प्रश्न भी पूछा जाता है तो वहाँ से भी आपके प्रश्नों का उत्तर आपको मिल जाएगा और इसमें आपका टाइम भी बचेगा, आपका टाइम भी ज़्यादा, यानी आपको ये एक बार, दो बार, चार बार इस तरीके से नहीं पढ़ना है। अगर आप सिर्फ प्रश्न पढ़ते हो और उत्तरों को ढूंढते हो तो वहाँ पर आपको टाइम भी लग जाता है, क्योंकि आपको पता ही नहीं होता कि <clears throat> किस प्रश्न का उत्तर कहाँ है। क्योंकि कभी-कभी आपका क्या होता है कि प्रश्न आपका पहला होता है और उसका उत्तर आपका सबसे लास्ट में दिया गया होता है। तो ऐसा तो है नहीं कि आप दूसरे प्रश्न का उत्तर पहले ढूंढोगे, आप सबसे पहले प्रश्न का उत्तर ही सबसे पहले ढूंढोगे, तो इसलिए ऐसा भी होता है। तो इसलिए आप पैराग्राफ पढ़िए, अंडरलाइन करिएगा, ये सबसे बेस्ट तरीका है। काव्यांश के लिए आप इसको थोड़ा सा व्याख्या के साथ पढ़िएगा, और फिर प्रश्नों के उत्तर दीजिएगा, तो वहाँ से भी आपको प्रश्न मिल जाते हैं। अब बात करते हैं ग्रामर की। तो अब आपको ऐसा नहीं है कि ग्रामर बिल्कुल भी नहीं पढ़नी है। हाँ, आपको ग्रामर नहीं पढ़नी है। आपने जितनी भी अभी तक अपनी ग्रामर पढ़ी है, आपने बीएड किया है, डीएलएड किया है, आप अभी तक इस स्टेज तक पहुँचे हो सीटेट का एग्ज़ाम तक, तो आपने ग्रामर पढ़ी है, व्याकरण आपने हिंदी का पढ़ा है, तो आपके काव्यांश में से और आपके गद्यांश में से ही आपके दो या तीन प्रश्न ग्रामर के पूछ लिए जाते हैं, व्याकरण से पूछ लिए जाते हैं। तो आपको यानी इसका रिवीजन अवश्य करना है। जो चीज़ आपसे नहीं आती है, जैसे आपके इसमें उपसर्ग पूछे जाते हैं, अगर आपको उपसर्ग आते हैं तो उपसर्ग आपको नहीं पढ़ने हैं, कारक पूछे जाते हैं, कारक भी नहीं पढ़ने हैं, प्रत्यय आपको आते हैं, ये भी नहीं पढ़ने हैं। अब बात होती है कभी कभी आपसे अलंकार, अलंकारों से भी प्रश्न पूछ लिया जाता है, संधियों से भी प्रश्न पूछ लिया जाता है, समासों से भी प्रश्न पूछ लिया जाता है। तो जो चीज़ आपको नहीं आती है उसको आपको अवश्य पढ़ना है, क्योंकि अगर आप ग्रामर को बिल्कुल भी नहीं पढ़ोगे तो फिर आपके तीन चार प्रश्न, ठीक है, दोनों भाषा में अगर आप जोड़े तो आपके तीन तीन प्रश्न अगर दोनों भाषाओं में पूछ लिए जाते हैं तो आपके छः प्रश्न बनते हैं। और अगर आपके दो दो प्रश्न पूछे जाते हैं तब भी आपके चार प्रश्न ग्रामर से बनते हैं। तो चार प्रश्न आपके लिए बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं, एक प्रश्न भी बहुत ज़्यादा मायने रखता है। तो ग्रामर भी आपको अपनी अवश्य देखनी है, ठीक है। और पैराग्राफों को छाटिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा पेडागोजी पढ़िएगा, निगेटिव पॉजिटिव पॉइंटों पर भी अपनी पकड़ बनाइएगा, कौन कौन से निगेटिव पॉजिटिव पॉइंट हैं, और बच्चे भाषा कैसे सीखते हैं, अर्जन कैसे सीखते हैं, पेडागोजी की क्लासें डेली आपको मिल रही हैं, आप उन्हें प्ले लिस्ट में जा कर के अवश्य देखें, ठीक है। तो ये कुछ मैंने आपके लिए पॉइंट रखे थे, तो इन सब पर आज हमने चर्चा की है। अगर आप इस चीज़ को फॉलो करोगे तो आपके भाषा में पूरे के पूरे नंबर यानी साठ में से साठ का स्कोर आप अवश्य करेंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, आज के लिए इतना ही। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करना बिल्कुल न भूलें। धन्यवाद।